ऋषि पंचमी निमित्त क्षेत्र के श्री क्षेत्र गुप्त गंगा देवस्थान में आज सुबह भक्तों ने गुप्त गंगा में स्नान किया। उन्होंने भगवान शिव की पूजा और दर्शन किए हैं। इस समय मंदिर को हरे पत्तों से सजाया गया था। वह मूर्तियों को भी आकर्षित किया गया था। श्रद्धालु इस सजावट को देखकर मंत्रमुग्ध हो गए थे। यह रामटेक नागद्वार के भक्तों द्वारा किया गया था। साथ ही उन्होंने कढ़ाई की पेशकश की और इसे वितरित भी किया। वनवास के समय चित्रकूट से आते समय श्री प्रभु राम जी इसी मार्ग से होकर रामटेक के रास्ते से गुप्त गंगा इस तीर्थ क्षेत्र से होकर गुजरे थे। भक्तों की यही मान्यता है। साथ ही भक्तों का मानना है कि इस झरने से जल को सवा महीने तक लगातार स्नान करने से चर्म रोग भी दूर हो जाता है। माना जाता है कि इसी से इस दिन का नाम ऋषि पंचमी पड़ा। यह पूजा कुल आठ सुपारी, सात ऋषि कश्यप, भारद्वाज, विश्वामित्र, गौतम, जमदग्नि, वशिष्ठ और अत्रि, साथ ही वशिष्ठ की पत्नी अरुंधति में से एक को अर्पित कर की जाती है। इस दिन बैलों को श्रम का भोजन नहीं किया जाता। कहा जाता है कि इसका मुख्य उद्देश्य साल में कम से कम एक दिन मेहनत से कमाया हुआ अन्न खाना चाहिए। स्वकष्टार्जित शब्द को ऋषियों ने प्रतिष्ठा दी है। ऋषि पंचमी को अगली पीढ़ी को जीवन के समग्र विकास के लिए ऋषियों द्वारा दिए गए ज्ञान के सिद्धांतों का पढ़ना, चिंतन और ध्यान जारी रखने की याद दिलाने के लिए मनाया जाता है। ऋषि पंचमी का दिन व्रत के लिए फलदायी होता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार अगर महिलाएं ऋषि पंचमी के इस व्रत को करती है तो उन्हें सुख, शांति और अखंड सुख की प्राप्ति होती है। स्वस्थ स्त्रियां यदि यह व्रत करे तो उनकी मनोकामनाएं पूरी होती है। इस दिन गंगा स्नान का भी महत्व है। महिलाएं इन सप्तऋषियों को आशीर्वाद प्राप्त करने और सुख शांति समृद्धि के लिए यादव पर यह व्रत करती है। पूजा के बाद ऋषि पंचमी के व्रत की कथा सुनी जाती है और पंडितों को भोजन कराकर व्रत मनाया जाता है। यह व्रत अविवाहित महिलाओं के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण और फलदायी माना जाता है।